Hey guys, welcome to success Dilip. मैं दिलीप कुमार, स्वागत है आपका इस वीडियो में। तो दोस्तों एक बहुत बड़ी रिक्रूटमेंट आउट की गई है आप सभी कैंडिडेट के लिए। परमानेंट जॉब्स की वैकेंसीज निकाली गई है एनआईटी की तरफ से, यानी कि national institute of technology Kurukshetra से वैकेंसीज निकाली गई है, जिसे कि ऑल इंडिया के कैंडिडेट इस फॉर्म को फिलअप करने के लिए एलिजिबल हैं। सैलरी बहुत अच्छी खासी रहने वाली है गाइस, एक लाख से भी ज़्यादा सैलरी आपको मिलेगी। पैंतीस हज़ार से आ, आपकी सैलरी जो है वो स्टार्टिंग होने वाली है। ITI, diploma, degree, B BTech students के लिए बहुत अच्छी खासी वैकेंसीज है। जूनियर इंजीनियर की रिक्रूटमेंट आउट की गई है। सो प्लीज़ जितने भी स्टूडेंट इस वीडियोस को देख रहे हैं पूरा देख के जाना, एक बहुत बड़ी रिक्रूटमेंट है और टोटली डिस्कस करेंगे कि कौन-कौन से लोग एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए, एलिजिबिलिटी कंडीशन, सिलेक्शन प्रोसेस वगैरह क्या होने वाली है। ओके गाइस, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले रिक्वेस्टेड होगी, चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं so please do subscribe and hit the bell icon, ताकि इसी तरह लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब्स की अपडेट आपको बराबर मिलती रहे। तो गाइज ये है official notification national institute of technology Kurukshetra, ministry of education, government of India इसे लीड करती है। नॉन teaching की पोस्टें आउट की गई है। अब ध्यान से सुनना, टोटल 11 तरह की पोस्टें रिक्रूटमेंट आउट की गई है। सबसे पहले जूनियर इंजीनियर सिविल में वैकेंसीज है, उसके बाद आपको मिल जाएगी जूनियर जूनियर इंजीनियर इलेक्ट्रिकल की रिक्रूटमेंट है। देन आपको स्टूडेंट एक्टिविटीज स्पोर्ट्स असिस्टेंट में रिक्रूटमेंट है, इंफॉर्मेशन असिस्टेंट के लिए रिक्रूटमेंट है जो कि लाइब्रेरी है। देन आपको मिल जाएगी यहाँ पर सीनियर स्टेनोग्राफर, उसके बाद स्टेनो की वैकेंसी, सीनियर असिस्टेंट की, जूनियर असिस्टेंट की, टेक्नीशियन असिस्टेंट की, फिर आपका सीनियर टेक्नीशियन की एंड टेक्नीशियन की। सबसे ज़्यादा पोस्ट वैकेंसी निकाली गई है टेक्नीशियन की और टोटल पोस्ट है 57। अगर मैं सैलरी की मैं बात करूं तो सैलरी जितने भी स्टूडेंट है गाइस जो कि जेई की रिक्रूटमेंट है and information assistant and sports person में, इसमें मैं बात करूं 35,400 से लेकर 1,12,000 तक आपकी सैलरी होने वाली है। लेवल 6 की जॉब है। स्टेनोग्राफर की जो जॉब है वो आपका लेवल 5 की जॉब है, सीनियर वाली 29,200 से 92,000 मिलेगी। इससे उसके बाद stenographer and senior assistant level 4 की जॉब है जिसमें आपको 25,500 से लेकर 81,000 सैलरी मिलेगी। देन आपकी जूनियर असिस्टेंट टेक्निकल असिस्टेंट की लेवल यहाँ पर भी एक 3 वाली जॉब है जो इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर उनहत्तर हज़ार मिलेगी। देन एक लेवल 6 वाली जॉब है टेक्निकल असिस्टेंट की जिसमें से 1,12,000। उसके बाद आपकी सीनियर टेक्नीशियन में 25,000 से लेकर 81,000 और टेक्नीशियन की लेवल 3 की जॉब है जो इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर उनहत्तर हज़ार एक सौ की पे आपको होने वाली है। तो सैलरी बहुत अच्छी खासी है, जो भी कैंडिडेट एलिजिबल हैं जल्दी अप्लाई कर लेना, जो भी कैंडिडेट एलिजिबल होंगे यहाँ पर अलग अलग पोस्ट के लिए। चलिए अब क्वालिफिकेशंस डिस्कस करते हैं। जूनियर इंजीनियर जो जेई की रिक्रूटमेंट है, अगर आपने बी बीटेक कर रखी है सिविल इंजीनियर में अप्लाई कर सकते हैं, अदरवाइज आपने Diploma कर रखी है सिविल इंजीनियर में तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। 18 से 30 साल एज लिमिट है, एक साल की आपकी जो है प्रोबेशन पीरियड होगी, उसके बाद डायरेक्टली आपका सिलेक्शन होगा। नेक्स्ट जेई इलेक्ट्रिकल की रिक्रूटमेंट है तो आपकी बी बीटेक इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में या फिर Diploma इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में। अब यहाँ पर कोई ITI पास करके लेटरल एंट्री से Diploma किया है तो भी अप्लाई कर सकता है। 18 से 30 साल एज लिमिट है।
नेक्स्ट है आपकी स्टूडेंट एक्टिविटी स्पोर्ट्स में, तो आपको यहाँ पर बैचलर डिग्री मांगी गई है। अब देखिए बैचलर डिग्री के साथ साथ आपका दो आपका जो है किसी स्पोर्ट्स जो है स्ट्रॉन्ग रिकॉर्ड होना चाहिए स्पोर्ट्स में, जैसे ड्रामा, म्यूजिक, फिल्म हो गया, पेंटिंग, फोटोग्राफी वगैरह वगैरह में होनी चाहिए। अठारह से तीस साल इसमें भी एज लिमिट है। Next vacancy library information assistant के लिए रिक्रूटमेंट है, तो बैचलर डिग्री मांगी गई है। आर्ट्स कॉमर्स वाले अप्लाई कर पाएंगे एंड साइंस वाले। अदरवाइज आपने Diploma लाइब्रेरी ऑटोमेशन में कर रखी है तो आपको प्रेफरेंस मिलेगी। एज लिमिट तीस साल की आपकी होगी। नेक्स्ट वैकेंसी सीनियर स्टेनोग्राफर की रिक्रूटमेंट है, सैलरी अच्छी खासी होगी, ट्वेल्थ पास मांगी गई है और hundred word word per minute in stenography. देखो यार मिनिमम स्पीड रखी गई है जो कि शॉर्ट हैंड में होगी, तो ये ईजी है। डिजेबल है, डिग्री प्रेफरेंस आपको मिलेगी। अगर कोई बैचलर डिग्री कर रखा है कंप्यूटर एप्लीकेशंस में, आपको नॉलेज है तो उसको प्रेफरेंस मिलेगी। प्रेफरेंस मतलब प्रायिकता। उसके बाद क्या होता है, एज लिमिट अठारह से तैंतीस साल इसमें लिमिट है। स्टेनोग्राफर की रिक्रूटमेंट है जहाँ पर ट्वेल्थ पास चाहिए और अस्सी वर्ड पर मिनट के हिसाब से आपकी जो शॉर्ट हैंड की प्रैक्टिस होगी स्टेनोग्राफी में, एंड यहाँ पर अठारह से सत्ताईस साल के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट वैकेंसी सीनियर असिस्टेंट की है, ट्वेल्थ पास चाहिए, पैंतीस word per minute computer speeds में होगा टाइपिंग का, और अठारह से तैंतीस साल यहाँ पर भी एज लिमिट है। नेक्स्ट वैकेंसी जूनियर असिस्टेंट की, जिसमें ट्वेल्थ पास मांगी गई है, थर्टी फाइव वर्ड पर मिनट चलेगा और अठारह से सत्ताईस साल यहाँ पर भी अप्लाई कर सकते हैं। अब मजा आएगा आपको। टेक्निकल असिस्टेंट की वैकेंसीज है, अगर आपने बी बीटेक कर रखी है रिलेवेंट टेक्नोलॉजीज में आप अप्लाई कर सकते हैं। अदरवाइज आपने Diploma कर रखी है इंजीनियरिंग किसी भी रिलेवेंट फील्ड से आप अप्लाई कर सकते हैं, ध्यान देना। Then other for business administration computer application से अप्लाई करना चाहते हैं तो आपका B B tech M C A है, अप्लाई कर सकते हैं, या फिर Diploma इन इंजीनियरिंग अप्लाई कर सकते हैं। देन आपको मिल जाएगी यहाँ पर कि साइंस केमिस्ट्री से कर रखी है तो भी एलिजिबल है, मास्टर डिग्री साइंस में कर रखी है तो भी एलिजिबल है। अठारह से तीस साल के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं इसमें। नेक्स्ट वैकेंसी है सीनियर टेक्नीशियन की, बहुत अच्छी खासी रिक्रूटमेंट है। इसमें अप्लाई करने के लिए सीनियर टेक्नीशियन में आपके पास जो है इंजीनियरिंग या फिर कंप्यूटर एप्लीकेशन डिसिप्लिन, लाइक आपने ट्वेल्थ पास कर रखी है टेन प्लस टू सिस्टम में, और उसके बाद आपने फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ ITI कोर्स किए किसी भी फील्ड में एक साल की, आप एलिजिबल हैं। अदर देन आपकी टेंथ पास में फिर सिक्सटी परसेंट मार्क्स है और टेंथ पास करके आपने ITI कर रखी है टू ईयर ड्यूरेशन की ट्रेड, कोई सा भी ट्रेड जो दो साल की हो आप अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर आपने Diploma कर रखी है थ्री ईयर की ड्यूरेशन वाली किसी भी इंजीनियरिंग ब्रांच से तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर ITI की भी एलिजिबल है, Diploma भी एलिजिबल है, और ट्वेल्थ पास करके जो एक साल की ITI कोर्सेज करते हैं लाइक वेल्डर, टर्नर, वो भी एलिजिबल है, यानी कि फिटर, इलेक्ट्रिशियन सभी अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पे।
तो ये पोस्टें आप सबके लिए बहुत अच्छी खासी है और आप सबके लिए और भी पोस्टें हैं, ध्यान देना। इसमें 18 से 33 साल के कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगी गई है। यहाँ पर नेक्स्ट वैकेंसी है टेक्नीशियन की, जो सबसे ज़्यादा है 21 पोस्ट पर। यहाँ पर भी ITI वालों के लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। इसमें अप्लाई करने के लिए अगर आपने ट्वेल्थ पास में 50 परसेंट मार्क्स है और एक साल की ITI ट्रेड की है तो अप्लाई कर सकते हैं। अदरवाइज आपने टेंथ पास करके ITI पास आउट किया, दो साल की कोई भी ट्रेड है आपके पास, जो दो साल की ट्रेड है टेंथ पास करके की है, आप बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं और फ्रेशर अप्लाई कर सकते हैं। बशर्ते एटलीस्ट टेंथ क्लास में आपका सिक्सटी परसेंट मार्क्स होना बहुत ज़रूरी है। तो ये चीज़ का ध्यान रहे, आप एलिजिबल हैं। अदर देन आपने Diploma कर रखी है थ्री ईयर की कोई से भी इंजीनियरिंग ब्रांचेस से, इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल सीएसआईटी से आप अप्लाई कर सकते हो यार। अदरवाइज यहाँ पे फोर साइंस वाले हैं, ट्वेल्थ पास वाले, तो भी यहाँ पर साइंस केमिस्ट्री से बिलोंग करते हैं, आप भी एलिजिबल अप्लाई करने के लिए, बट सिक्सटी परसेंट मार्क्स होना ज़रूरी है। इसमें देखिए आपकी जो रहने वाली है, आपकी एज जो है अठारह से सत्ताईस साल के कैंडिडेट इस फॉर्म के लिए एलिजिबल हैं। ओके, और जितनी भी आपकी मैंने पोस्ट बताई सबकी जो है एक साल की प्रोबेशन पीरियड होती है। एक साल की मतलब एक तरह से ट्रेनिंग समझो, उसमें आपको सैलरी मिलती है, उसके बाद ही आपको इसमें परमानेंट जॉब्स मिलेगी। देखिए गाइस, तो एक बहुत अच्छी खासी रिक्रूटमेंट है, जो भी कैंडिडेट एलिजिबल है प्लीज़ अप्लाई करें। अच्छी वैकेंसीज है यार, एनआईटी में इतनी वैकेंसी निकलना एक बहुत बड़ी बात है। एज में सभी कैंडिडेट को रिलैक्सेशन मिलेगी, एस टी एस सी वालों को, फाइव हंड्रेड ओबीसी वालों को थ्री इयर्स का। अप्लाई कैसे करना है, इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करके आपको अप्लाई करना होगा। तेरह जनवरी से लिंक एक्टिवेट है, अट्ठाईस फरवरी 2023 तक लास्ट डेट है। तो बहुत समय मिला है आपको अप्लाई करने के लिए। अट्ठाईस फरवरी कम नहीं होता, अप्रॉक्सीमेटली पैंतालीस दिन का टाइम तो आपको मिला ही है। आप अप्लाई करें। काफ़ी सारे स्टूडेंट इसमें एलिजिबल होने वाले हैं, क्योंकि बेझिझक, क्योंकि ये टोटली फ्रेशर्स के लिए एलिजिबल है। यहाँ पर कुछ बातें नोटिस करने के लायक है, जैसे आपका last date receipt of hard copy application along कोई है तो सात मार्च तक लास्ट डेट यहाँ पर रखी गई है। क्योंकि यहाँ पे गाइस आप ऑनलाइन एप्लीकेशन जब फिलअप करोगे तो सेल्फ अटेस्टेड करके उसकी फोटो कॉपी होगी, उसको डॉक्यूमेंट्स के साथ जो है आपको सेंड करनी होगी इस दिए गए एड्रेस पे। ये पूरा एड्रेस है, यहाँ पे आपको सेंड करनी है सात मार्च 2023 से पहले। ओके, तो ये चीज़ें समझ में आ चुकी है। रिटन एग्जाम्स के माध्यम से आपका सिलेक्शंस होगा, इसमें एग्जाम डेट आप सबके लिए लागू की जाएगी, देन आपकी यहाँ पर सिलेक्शंस होगी गाइस। और एप्लीकेशन फ़ी भी होने वाला है, ध्यान रखना, पाँच सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ी होगा। जनरल ओबीसी डब्ल्यूएस वालों के लिए, S T S C and P W D candidates के लिए कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं लगने वाला है, जो कि टोटली आपको ऑनलाइन ही पेमेंट करना होगा और कोई भी इसकी जो फ़ी है वो रिफंड नहीं होती है। सो गाइस, लिंक डिस्क्रिप्शन मौजूद है, जाओ जाकर अप्लाई करो, अच्छी वैकेंसीज है। और इसके रिगार्डिंग कुछ भी डाउट है तो आप मुझसे comment करके ज़रूर बताएं। होपफुली वीडियो इस पर लगी हो, please like share and subscribe करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।